खुआ अच्छ आप का सब्सक्राइब यूटूब चनल टेश वर्ड में आप बिजमिता स्वेंडर राप में काया से अपन करते हैं तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर से बिजमिता स्वेंडर राप इंस्साल करना है मैंने इंस्टाल कर लिया है अब यह उपन कर लूँगी फेंड सब को यहां दो आप्शन्स पूच रहा है यह से क्रेट वर अकाउंट एक से क्लिक है टू लागिन अगर आप अपने अभी तक बिजमितास में अकाउंट क्लिक कर सकते हैं अगर आपने पहले से एकउंट क्लिक कर सकते हैं और अपना अकाउंट लागिन कर सकते हैं मैं आज आपको अकाउंट क्लेट करने के बारे में दिखाऊंगी कि मैंने ओपन कर लिया अधेन आपको यहाँ आपका फुलने में इंटर करना है कि मैंने इंटर कर लिया अधेन आपको यहाँ अपनी इमेल आइड एंटर करना है आपको यहां अपना मुबाइल नमबर एंटर करना है मैंने मुबाइल नमबर ऐसे एंटर कर दिया आपको अपना परसनल मुबाइल यहां एंटर करना है मुबाइल नमबर देन आपको यहां OTP एंटर करना है आपके रिजिस्टर्ड मुबाइल नमबर पर जो आएगा फिर आपको यहां एक strong password create करना है then यह हो गया रिजिस्टर फिरंच से रिजिस्टर हो गया है then आपको store open कर लेना है store listing आपको यहां नीश आपकी name डालनी है then आपको यहां sub category add करनी है next आपको आपकी location current location यहां add करनी है friends यह location search करते time आपकी mobile की location on रहनी चाहिए यह मैं save देती हूँ then select state में आपको अपना state select करना है then आपकी city enter करनी है then आपको अपना area select करना है then आपको अपना full address डालना है then आपको यहां आधर काड और pan card upload करना है friends आपको first option आधर काड है अगर आपके पास आधर काड नहीं है तो आप pan card भी use कर सकते है then आपका trade lessons यहां upload करना है then यह प्रेसिस की आई lessons आपको यहां डालना है friends पर आपकी store का photo है किदा अपलोड करना है यह मैंने store की photo upload कर दी आप अपने store की अपनी photos यहां डाल सकते हैं upload कर सकते हैं then register पर आपको क्लिक करना है यह होगा action completed आपकी shop successfully आप vendor app में register हो गई है then आपको explore page में यहां जाना है आपको यहां बहुत से options दिखाई दे रहे हैं all products, pending products, confirm orders, delivered orders, total products यह सब आपको दिखाई दे रहे हैं friends आपको यहां red circle में 0 दिखाई दे रहा है membership के days आपको 0 दिखाई दे रहे हैं अगर आप subscription करेंगे तो आप यहां आपके subscription के हिसाब से days देख सकते हैं then आपके red circle के उपर एक bell icon है जिसमें आपको हर तरह की notification मिलेगी आप अपने location चेक कर सकते हैं then इधर ब्रेंड के बगल में left side में horizontal lines दिखाई दे रहे हैं अब मैं यहां click कर लूँगी friends आपको यहां green color का एक label दिखाई दे रहा है active का अगर आप किसी वज़य से छुटी पर हैं या आप किसी वज़य से shop open नहीं कर सकते तो आपको inactive करना है अगर आप shop open रखे हैं तो आप यहां active भी कर सकते हैं अगर आप वहीं सब शो होगा जो मैंने बताया देन आपको profile set करनी है अपनी यहां आपको दो options दिखाई दे रहे हैं एक है delivery option एक है pick up option इसमें मैं delivery option choose कर लूँगी अगर आप किसी वज़य से delivery नहीं दे सकते होम delivery नहीं दे सकते तो आप pick up option भी choose कर सकते हैं अगर आप delivery ये सकते हैं तो आप delivery option चूँज कर सकते हैं पर आपको how many kmowing寺टर serving में आप जितनी दूर तक आप दुकान लाख की दिखाना चाहते हैं यहां enter कर सकते हैं जितने kilometer तक आप दिखाना चाहते हैं जैसे कि मैं करना है रख च्षछाए कि मैंने नहीं का थ्वेंटी जैना jar कुरिए अगर नकिर था न कि यहां है तो और मोन के बाद यहां पना है अई कितनी कि मोंत के बाद यहां है। कर सकते हैं जैसे मैंने यहां कर दिया तिर आपको अपडेट देना है यह हो गए हमारी प्रोफाइल अपडेट दिन आप यहां प्रोड़क्त को आड़ करना चाहिए अब हम यहां प्रोड़क्त आड़ करेंगे आपको प्रोड़क्त का नेम दालना है इधा है यह मैंने डाल दिया यह सेट में आता है तो मैं ब्रैकेट में डाल दूंगी देन आपको यह नो सब कैटेग्री डालनी है तो आइस इसको आप औरीजिनल प्राइज आपको यहां डालना है देन आप कस्टमबर को कितने में बैचेंगे यह आपको यहां डालना है यूनित में आपको यहां वन सेट ऐसा डालना है जो आपको डॉल का सेट ही आता है तो मैंने यहां सेट डाल दिया देन आपको आपके पस कितना स्टॉक है यह आपको यहां डालना है देन डिस्क्रिप्शन में आप अपने प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं जो आप चाहें तो आप अपने प्रोडक्ट की फोटा आइड कर सकते हैं जो आपको डालना है देन में यहां प्रोडक्ट की फोटा आड कर सकते हैं देन आड़ प्रोडक्ट यह होगा product added, okay then friends आपको यहाँ edit option मिल जाएगा इसमें आप अपना product delete भी कर सकते हैं और अगर आप product edit करना चाहते हैं तो आप edit भी कर सकते हैं then orders में आपको यहाँ हर तरह की orders मिल जाएगे जैसे pending orders, confirm orders, delivered orders then rating and reviews में आप अपने swap के बारे में लोग क्या राए रखते हैं यह reviews के तुरू जान सकते हैं then subscription, subscription में आप friends आप जैसे mobile का recharge करते हैं और यह आपको swap का भी recharge करना है यह मैं 30 day का pack ले रही हूँ, pay now यहाँ आपको बहुत से option मिल जाएंगे प्रेंस यह हो गया, action completed payment successful हो गया है आप यहाँ subscription के days देख सकते हैं यह आपकी total ही बिगमिदास vendor app में store registered हो गई है आप subscription करते हैं इसमें आपको पारसेंड होबिस लेना है यह हमारी store आ गई है यह हमारी store आ गई है यह अब मैं add कर लूँगी यह successfully added to cart यह cart में save हो गया है then cart में check out मैंने office address परे save कर रखा है तो मैं office address लूँगी continue successfully order यह product order हो गया है then आप मैं यहां डिगने दा spend राक्त में आप कैसे product accept करें यह रिखाऊंगी आपको यहां orders open कर लेनी है यहां आपको show होगा accept reject call now location आपको यहां सर्क show होगा अगर आप आप accept करना जाते हैं आपको यहां आपको यहां ग्राहां को direct call करना चाते हैं तो call now भी कर सकते हैं यहां आप ग्राहा की location भी डाल सकते हैं मैं यहां accept देखी हो यह मैं accept देखी हूँ यह यह confirm order में save हो जाएगा इसमें आप अगर यह complete कर देंगे तो आप डिलेवर कर देंगे तो आपको यहां completed का option चूज करना है यह delivered order में save हो जाएगा आप direct call भी कर सकते हैं और location भी जान सकते हैं ग्राहक की तो यह था friend तो इतनी easy से आप बिग मिदास vendor app में shop register कर सकते हैं और product add भी कर सकते हैं तो कैसा लगा आपको यह video कमेंट करके बताएए और like, subscribe करना ना भूले Please like, share and subscribe Thank you, thank you all of you 6 6 9